Outright का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Outright का इस्तेमाल adjective और एडवर्ब दोनों तरीके से किया जा सकता है। adjective के रूप में Outright का अर्थ होता है सीधा, प्रत्यक्ष, पूर्ण, खड़ा, स्पष्ट या परोक्ष। एडवर्ब के रूप में Outright का अर्थ होता है तुरंत, पूर्णतया, सीधे, प्रत्यक्ष रूप से, दिल खोलकर, सफाई से या साफ। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसके प्रस्ताव को प्रत्यक्ष रूप से खारिज कर दिया गया तो आप कहेंगे his proposal was rejected outright. His proposal was rejected outright. या अगर आप ये कहना चाहें कि मैंने निश्चय किया कि मैं उससे प्रत्यक्ष पूछूंगा या सीधा पूछूंगा, तो आप कहेंगे I determined that I would ask him outright. I determined that I would ask him outright. या अगर आप ये कहना चाहें कि बाहरी लोगों को पूरी तरह से शत्रुता के साथ माना जाता है तो आप कहेंगे outsiders are regarded with outright hostility. Outsiders are regarded with outright hostility.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।